मेरे प्यारे देश्वास्यों नमस्कार मन की बात के 110 वे एपिसोड में आपका स्वागत है हमेशा की तरह इस बार भी हमें आपके धेर सारे सुझाव इनपूर्ट्स और कॉमेंट्स मिले हैं और हमेशा की तरह इस बार भी ये चुनोती है कि एपिसोड में किन-किन विश्वों को सामिल किया जाए मुझे पॉजिटिविटी से भरे एक से बढ़कर एक इनपूर्ट्स मिले हैं इनमें बहुत सारे ऐसे देशवास्चों का जिक्र है जो दूसरों के लिए उम्मीद की किरण बनकर उनके जीवन में बहतरी लाने में जुटे हुए हैं साथियों कुछी दिन बाद आठ मार्च को हम महिला दिवस मनाएंगे ये विशेश दिन देश की विकास यात्रा में नारी शक्ति के योगदान को नमन करने का आउसर होता है महा कभी भरतियार जी ने कहा है कि विश्व तभी सम्रुद्ध होगा जब महिलाओं को समान आउसर मिलेंगे आज भारत की नारी शक्ति हर छेत्र में प्रगती की नई उचायों को छू रही है कुछ वर्ष पहले तक किसने सोचा था कि हमारे देश में गाउं में रहने वाली महिलाएं भी ड्रोन उड़ाएंगी लेकिन आज ये संभव हो रहा है हाथ तो गाउं गाउं में ड्रोन दीधी की इतनी चर्चा हो रही है हर किसी की जुबान पर नमो ड्रोन दीधी नमो ड्रोन दीधी इस चल पड़ा है हर कोई इसके विश्य में चर्चा कर रहा है एक बहुत बड़ी जिग्यासा पैदा हुई है और इसलिए मैंने भी सोचा कि क्यों ना इस बार मन की बात में एक नमो ड्रोन दीधी से बात की जाए हमारे साथ इस वक्त नमो ड्रोन दीधी सुनिता जी जुड़ी हुई है जो उत्तरपुदेश के सितापूर से हैं आईए उनसे बात करते हैं सुनिता देवी जी आपको नमस्कार अच्छा सुनिता जी पहले मैं आपके विशे में जानना चाहता हूं आपके परिवार के विशे में जानना चाहता हूं थोड़ा कुछ बता दीजिए आपकी पढ़ाई क्या हुई सुनिता जी और वैसे गर में कारोबार वगर क्या है कारोबार वगरा खेतिवारी करते हैं अच्छा सुनिता जी ये ड्रोन दिदी बनने का आपका सफर कैसे शुरू हुआ आपको वो ट्रेनिंग कहां मिली कैसे कैसे बढ़लाव क्या आया मुझे पहले से जानना है सुनिता जी मुझे ये समझना है कि मानौ पहले दिन गए पहले दिन आपका ड्रोन दिखाया होगा पिर कुछ बॉर्ड पर पढ़ाया गया होगा कागर पर पढ़ाया गया होगा फिर मैदान में ले जाएगे प्रक्टिस क्या क्या हुआ होगा आप मुझे समझा सकती है पूरा वर्ण जी जी सब दूसरे दिन से हम लोगों की ट्रेनिंग शुरू हुई थी पहले तो ठिवरी पढ़ाई गई थी सब क्लास चले थे दो दि पास चला सके बाद में टेष्ट लिया गया, फिर क्रेटिकल करवाया गया था हम लोगों का मतलब ड्रोन क कैसे उडाना है कैसे कैसे मतलब आप को कार वह सबाद कर आज हुऑ कि ट्रॉन किा करेगा वह कैसे सिखाया फिर ड्रोन कारेगा किushing कि जैसे अब ही फसल बढ़ी हो बर्सात का मौसम या कुछ भी इसे बर्सात में दिक्कत होती, खेट में थचल में हम लोग घुसनी पा रहे हैं, तो कैसे मजदूर अंदर जाएगा, तो इसके माधिन से बहुत फैदा किसानों को होगा, और वहां खेट में घुसना भी नहीं पड़ेगा, हमारा ड्रोन जो हम मजदूर लगा के अपना काम करते हैं, वो हमारा ड्रोन से मेड पे खड़े होके हम अपना हो कर सकते हैं, कोई कीडा मकूडा अगर खेट के अंदर है, उससे हमें सावधानी भी बर्तनी रहेगी, कोई दिक्कत नहीं हो सकती है, और किसानों को भी बहुत अच्छा लग रहा और हम लोगों को सिर्फ आके खेट बताना पड़ता है, कि कहां से कहां तक मेरा खेट है, और सारा काम वाधा गंटे में ही निक्टा देती तो ये ड्रोन देखने के लिए और लोग भी आते होंगे फिर तो बहुत भीड़ लग जाती है, ड्रोन देखने के लिए बहुत सारे लोग आ जाते हैं, जो बड़े बड़े खारमर्स लोग हैं, वो लोग नमबर भी ले जाते हैं कि हम भी आपको बुलाएंगे इस परे के लिए अचत क्योंकि मेरा एक मिशन है लगपती दीदी बनाने का, अगर आज देश भर की बहने सुन रही हैं, तो एक ड्रोन दीदी आज पहली बार मेरे साथ बात कर रही हैं, तो क्या कहना चाहेगी आप? जैसे आज मैं अकेले ड्रोन दीदी हूं, तो ऐसी हजारों बहने आ गया हैं कि मेरे जैसे ड्रोन दीदी वो भी बने हैं, अब मुझे बहुत खुसी होगी कि जब मैं अकेली हूं, मेरे साथ में और घजारों लोग ख़ड़े होंगे, तो बहुत अच्छा लगेगा कि हम अ मेरी बहुत-बहुत सुब कामना है। साथियों, आज देश में कोई भी खेत्र ऐसा नहीं है, जिसमें देश की नारिशक्ती पीछे रह गई हो। एक और खेत्र जहां महिलाओं ने अपनी नेत्रुत और ख्षमता का बहतरीन प्रदर्शन किया है, वो है प्राकृति खेती, जल समरक्षन और स्वच्छता। केमिकल्स से हमारी धर्ती मा को जो कश्ट हो रहा है, जो पीडा हो रही है, जो दर्द हो रहा है, हमारी धर्ती मा को बचाने में देश की मात्रुशक्ती बड़ी भूमी का निभा रही है। देश के कोने कोने में महलाएं अब प्राकृति खेती को विस्तार दे रही है। आज अगर देश में जल जीवन मिशन के तहट इतना काम हो रहा है, तो इसके पीछे पानी समित्यों की बहुत बड़ी भूमी का है। इस पानी समित्य का नेत्रुत्व महलाओं के ही पास है। इसके अलावा भी बहने बेटियां जल सवरक्षण के लिए चव तरफा प्रयास कर रही है। मेरे साथ फोन लाइन पर ऐसी ही महला है कल्यानी प्रफुल पाटिल जी। यह महराश्टर के रहने वाली है। आईए कल्यानी प्रफुल पाटिल जी से बात कर उनका अनुभव जानते हैं। कल्यानी जी नमस्ते। नमस्ते सर जी नमस्ते। कल्यानी जी पहले तो आप अपने विशे में अपने परिवार के विशे में अपने कामकाज विशे में जरा बताईए। और फिर गाउं में खेती के काम में लग गई है क्योंकि आपके पास बेजिक नॉलेज भी है आपकी पढ़ाई भी खेतर में हुई है और अब आप खेती में जूड़ गई है तो क्या-क्या नए प्रवोग की है आपने सर, हमने जो दस प्रकार के हमारी वनस्पति है उसको एकत्रिट करके उससे हमने ओर्गेनिक फवारनी बनाया जैसे कि जो हम पेस्टिसाइड वेकरा स्प्रे करते तो उससे पेस वेकरा जो हमारी मीत्रकेटर है वो भी नश्ट हो रहे है और हमारी स्वाईल का पॉलूशन होता जो सब केमिकल चीज़े वो पानी में गुल मिल रही है उसके वज़े से हमारे बोड़ी पर भी हानिकारक परिणाम दिख रहे हैं उस हिसाब से हमने कम से कम पेस्टिसाइड का यूद करके तो एक प्रकार से आग पूरी तरह प्राकुरूतिक खेती की तरफ जा रही है जो आपनी पारमपारिक खेती है सर वैसे हमने की पिछले साल क्या अनुभव आया प्राकोतिक खेती में सर जो हमारी महिला है उनको जो खर्च है वो कम लगा और जो प्रोड़क्ट है सर तो वो समाधान था कि हमने विदाउट पेस को क्या है क्योंकि अब कैंसर के प्रमान जो बढ़ रहे है जैसे शहरी भागों में तो है लेकिन गाउ में भी हमारे उसका प्रमान बढ़ रहे है तो उस हिसाब से अगर आप अपने आगे के परिवार को अपने शुरक्षित करना है तो ये मार का उलंबना जरूरी है इस इसाब से वो महिलाए भी सक्रिय सहबाग इसके अंदर दिखा रही है अजा कलेण जी आपने कुछ जलसवरक्षर में भी काम किया है उसमें क्या किया है आपने सर रेनवोर्टर हर्वेस्टिंग जो हमारे शास्किय जितने भी इमारते जैसे की प्रातर मिक्षाला हुई अंगनवाडिया हुए हमारी क्रामपंचे की जो बिल्डिंग है वहां के जो पानी है बारिश का वो सब इकटा करके हमने एक जगा पे कलेक्ट किया हुआ है और जो रिचार्शाप है सर के बारिश का पानी जो गिरता है वो जमीन के अंदर परकोलेट होना चाहिए तो उस हिसाब से हमने 20 रिचार्शाप हमारे गाउं के अंदर किये हुए है और 50 रिचार्शाप का सैंक्शन हो गया है जल्दी उसका भी काम टालू होने वाला है संपुर्ण सार्थ की लागल माद जीवन असमी समझते भास सेवा करा चलिए आपका नाम ही कल्याणी है तो आपको तो कल्याण करना ही करना है धन्यवाज जी नवस्कार धन्यवाज कर धन्यवाज साथियों चाहे सुनिताजी हो या कल्याणी जी अलग अलग छेत्रों में नारी शक्ति की सफलता बहुत प्रेरक है मैं एक बार फिर हमारी नारी शक्ति की स्पिरिक की रदय से सराना करता हूँ मेरे प्यारे देश्वासियों, आज हम सब के जीवन में टेक्नोलोजी का महत्व बहुत बढ़ गया है, मोबाइल फोन, डिजिटल गैजेट्स, हम सब की जिन्दगी का एहम हिस्सा बन गए हैं, लेकिन क्या आप कल्पना कर सकते हैं कि डिजिटल गैजेट्स की मदद से अब वन्य जीवों के साथ तालमेल बिठाने में भी मदद मिल रही हैं, कुछ दिन बाद तीन मार्ज को विश्व वन्य जीव दिवस है, इस दिन को वन्य जीवों के सवरक्षन के प्रती जागरुकता फ्यलाने के उद्देश से मनाया जाता है, इस वर्स वर्ल्ड वाइड को सर्वों पर ही रखा गया है, आपको ही जानकर खुशी होगी कि हमारे देश के अलग-अलग हिस्सों में बन्य जीवों के सवरक्षन के लिए टेक्नलोजी का खूप उप्योग हो रहा है, पिछले कुछ वर्सों में सरकार के प्रयासों से देश में बागों की संख्या रहाइसों से जादा हो गई है, चंदरपूर जिले में इनसान और बागों के संगर्ष को कम करने के लिए आर्टिफिशल इंटेलिजन्स की मदली जा रही है, यहां गाउं और जंगल की सीमा पर कैमेरे लगाए गए हैं, जब भी कोई बाग गाउं के करीब आता है, तब AI क मदद से स्थानिय लोगों को मोबाइल पर एलेट मिल जाता है, आज इस टाइगर रिजर्व के आसपास के तेरा गाउं में इस व्यवस्ता से लोगों को बहुत सुविधा हो गई है, और बागों को भी सुरक्षा मिली है, साथियों, आज युवां एंटरप्रनस भी वन्य जीव सवरक्षन और इको टूरिजम के लिए नए नए इनोवेशन सामने ला रहे हैं, उत्राखन के रूरकी में रोटर प्रिसीशन ग्रूप्स ने वाइल लाइप इंस्टिटूट अफ इंडिया के सहयोग से ऐसा ड्रोन तयार किया है, जिससे के नदी में गडियानों पर नजर रखने में मदद मिल रही हैं, इसी तरह बैंगलूरू की एक कंपनी ने बगीरा और गरूड नाम का एप तयार किया है, बगीरा एप से जंगल सफारी के दोरान वाहन की स्पीड और दूसरी गतिविधियों पर नजर रखी जा सकती है, देश के कई टाइगर डिजव में इसका उप्योग हो रहा है, आर्टिफिशल इंटेलिजेंस और इंटरनेट और तिंक्स पर आधारी गरूड एप को किसी सी सी टीवी से कनेक करने पर रियल टाइम अलेट मिलने लगता है, बन्ने जीवों के समरक्षण की दिशा में इस तरह के हर प्रयास से हमारे देश की जय विवित्ता और सम्रुद्ध हो रही है, साथ क्यों भारत में तो प्रकूति के साथ तानमेल हमारी संस्कृति का अभिन हिस्सा रहा है, हम हजारों वर्सों से प्रकूति और वन्ने जीवों के साथ सह अस्तित्व की भावना से रहते आए हैं, अगर आप कभी के मेलगा टाइगर रिजोर जाएंगे तो वहां स्वयम इसे अनुभव कर सकेंगे, इस टाइगर रिजोर के पास खटकरी गाउं में रहने वाले आदिवासी परिवारों ने सरकार की मदद से अपने घर को होमस्टे में बदल दिया है, ये उनकी कमाई का बहुत बड़ा सा अधन बन रहा है, इसी गाउं में रहने वाले कोरकु जन जाती के प्रकास जामकरजी ने अपनी दो हेक्टर जमीन पर साथ कमरों वाला होमस्टे तयार किया है, उनके हां रुकने वाले परियाटकों के खाने पिने का इंतजाम उनका परिवारी करता है, अपने घर के आसप रोजगार के नए अफसर बने हैं, मेरे पहरे देशवास के हो, जब पशुपालन की बात करते हैं, तो अक्सर गाए बैस तक ही रुख जाते हैं, लेकिन बकरी भी तो एक एहम पशुधन है, जिसकी उतनी चर्चा नहीं होती है, देश के अलग-अलग छेत्रों में अनेकों लोग बकरी पालन से भी जुड़े हुए हैं, ओडिसा के काला हंडी में बकरी पालन गाउं के लोगों की आजीविका के साथ साथ उनके जीवन स्तर को उपर लाने का भी एक बड़ा माध्यम बन रहा है, इस प्रयास के पीछे जयन्ती महापात्रा जी और उनके पती बिरें साहु जी का एक बड़ा फैसला है, ये दोनों बैंगलूरु में मेनेजमेंट प्रोफेशनल्स थे, लेकिन इन्होंने ब्रेक लेकर काला हंडी के साले भाटा गाउं आने का फैसला लिया, ये लोग कुछ ऐसा करना चाहते थे, जिस यहां के ग्रामीरों की समस्याओं का समा इन्होंने मानिकस्तु एग्रो किस्थापना की और किसानों के साथ काम शूरू किया, जैन्ती जी और बिरेन जी ने यहां एक दिल्चस्प मानिकस्तु गोट बैंक भी खोला है, वे सामुदा इक स्तर पर बक्री पानन को बढ़ावा दे रहे हैं, उनके गोट फार्म में कर दर्जनों बक्रियां है, मानिकस्तु गोट बैंक इसने किसानों के लिए एक पूरा सिस्टिम तयार किया है, इसके जरिये किसानों को 24 महने के लिए दो बक्रियां दी जाती हैं, दो वर्सों में बक्रियां नव से दस बच्चों को जन्ब देती हैं, इन में से छे बच्चो को दे दी जाती है जो बक्री पालन करता है इतना ही नहीं बक्रियों की देखभाल के लिए जरूरी सेवाएं भी प्रदान की जाती है आज पचास गाउं के एक हजार से अधिक किसान इस दमपत्ति के साथ जुड़े हैं उनकी मदद से गाउं के लोग पशुपालन के खेत्र म आत्मन निर्भरता की और बढ़ रहे हैं मुझे यह देखकर बहुत अच्छा लगता है कि विभिन्न ख्षेत्रों में सफल प्रफेशनल्स छोटे किसानों को ससक्त और आत्मन निर्भर बनाने के लिए नए नए तरीके अपना रहे हैं उनका यह प्रयात हर किसी को प्रिद करने वाला है मेरे प्यारे देश वास्यों हमारी संस्कृति की सीख है परमार्थ परमो धर्महा यानि दूसरों की मदद करना ही सबसे बड़ा कर्तव्य हैं इसी भावना पर चलते हुए हमारे देश में अंगिनत लोग निश्वार्थ भाव से दूसरों की सेवा करने में अ अपना जीवन समर्पित कर देते हैं ऐसे ही एक व्यक्ति है बिहार में बोजपूर के पीमसी भवेश जी अपने खेत्र के मुसहर जाती के लोगों के बीश इनके कारियों की खूप चर्चा है इसलिए मुझे लगा है कि क्यों ना आज इनके बारे में भी आपसे बात की जा आई कि बिहार में मुसहर एक अत्यंत वंचित समुदाय रहा है बहुत गरीब समुदाय रहा है बीमसी भवेश जी नहीं समुदाय के बच्चों की चिक्षा पर अपना फोकस किया है ताकि उनका भविश उजवल हो सके उन्हों ने मुसहर जाती के करीब आठ हजार बच्चों का स्कूल में दाखिला कराया है उन्होंने एक बड़ी लाइब्रेरी भी बनवाई है जिससे बच्चों को पढ़ाई लिखाई की बहतर सुविदा मिल रही है भीमसी जी अपने सबुदाय के सदस्यों के जरूरी डोकुमेंट बनवाने में उनके फॉर्म भरने में भी मदद करते हैं इससे जरूरी संसाधनों तक गाउं की लोगों की पहुँच और बहतर हुई है लोगों का स्वास्त बहतर हो इसके लिए उन्होंने सो से अधिक मेडिकल कैंप लगवाए हैं जब कोरोना का महा संकट सीर पर था तब भीमसी जी ने अपने खेत्र के लोगों को वैक्सिन लगवाने के लिए भी बहुत प्रोथसाहित किया देश के अलग-अलग हिस्सों में भीमसी भवेश जी जैसे कई लोग है जो समाज में से अनेक नेक कार्यों में जूटे हैं एक जिम्मेदार नागरिक के तौर पर हम इसी प्रकार अपने कर्तव्यों का पालन करेंगे तो है यक ससक्त राश के निर्मान में बहुती मददगार साबित होगा मेरे प्यारे देश वाचियों भारत की सुन्दरता यहां की विविदता और हमारी संस्कृति के अलग-अलग रंगों में भी समाजी था है मुझे देखकर अच्छा लगता है कि कितने ही लोग निश्वार्त भाव से भारतिय संस्कृति के सहुरक्षन और इसे सजाने सवारने के प्रयासों में जुटे हैं आपको ऐसे लोग भारत के हर हिस्से में मिल जाएंगे इन में से बड़ी संख्या उनकी भी है जो भार्षा के खेतर में काम कर रहे हैं जम्मु कश्मीर में गौंदरभल के महमत मानशा जी पिछले तीन दसकों से गोजरी भार्षा को समरक्षित करने के प्रयासों में जूटे रहे हैं वे गुजर बकरवाग समुदाई से आते हैं जो की एक जनजातिय समुदाई है उन्हें बच्पन में पढ़ाई के लिए कठीन परिश्रम करना पड़ा था वो रोजाना 20 किलोमेटर की दूरी पैदल ताय करते थे इस तरह की चुनवतियों के बीच उन्होंने मास्टर्स की डिग्री हासिल की और ऐसे में ही उनका अपनी भाषा को समरक्षित करने का संकल्प द्रड़ हुआ साहित्तक्षेत्र में मानसाजी के कारियों का दायरा इतना बड़ा है किसे करीब पचास समस्करोणों में सह जा गया है इनमें कविताएं और लोगईत भी शामिल है उन्हेंने कई किताबों का अनुवाद गोजरी भाषा में किया है साथियों अरुणाचल प्रदेश में तीरप के बनवंग लोसुजी एक टीचर है उन्होंने वांचो भाषा के प्रसार में अपना एहम योगदान दिया है यह भाषा अरुणाचल प्रदेश, नागालेंड और असम के कुछ हिस्सों में बोली जाती है उन्होंने एक लेंगवे स्कूल बनवाने का काम किया है इसके वांचो भाषा की एक लीपी भी तैयार की है वो आने वाली पीडियों को भी वांचो भाषा सिखा रहे हैं ताकि इसे लुप्त होने से बचाया जा सके साथियों हमारे देश में बहुत सारे ऐसे लोग भी हैं जो गीतों और नुर्त्यों के माध्यम से अपनी संस्कृती और भाषा को समरक्षित करने में जूटे हैं करनाटका के वेंकप्पा, अंबाजी, सुगेट का उनका जीवन भी इस मामले में बहुत प्रेरणादाई हैं यहां के बागल कोट के रहने वाले सुगारकर जी एक लोग गायक है इन्होंने एक हजार से अधिक गौंधरी गाने गाये हैं साथि इस बाषा में कहानियों का भी खुब प्रचार-प्रसार किया है उन्होंने बिना फिस लिये सेंकडो विध्यारतियों को ट्रेनिंग भी दी है भारत में उमंग और उत्सा से भरे ऐसे लोगों की कमी नहीं जो हमारी संस्कृति को निरंतर सम्रद बना रहे हैं आप भी इनसे प्रेना लीजिए कुछ अपना करने का प्रयास करिए आपको बहुत संतोष का अनुभव होगा मेरे पहरे देश वाचियों दो दिन पहले मैं वारणसी में था और वहां मैंने एक बहुत ही शांदार फोटो प्रदर्शनी देखी कासी और आसपास के युवाओं ने कैमेरे पर जो मॉमेंट कैप्चर किये हैं वो अदबूत है इसमें काफी फोटोग्राप्स ऐसी हैं जो मॉबाइल कैमेरे से खिच गई थी वाकई आज जिसके पास मॉबाइल है वो एक कंटेंट क्रियेटर बन गया है लोगों को अपना हूनर और प्रतिभा दिखाने में सोशल मीडिया ने भी बहुत मदद किये हैं भारत के हमारी वासाथी कंटेंट क्रियेशन के ख्षेतर में कमाल कर रहे हैं चाहे कोई भी सोशल मीडिया प्रेटफर्म हो आपको अलग-अलग विशों पर अलग-अलग कंटेंट शेर करते हमारी वासाथी मिल ही जाएंगे टूरिजम हो, सोशल कॉज हो, पब्लिक पार्टिसिपेशन हो या फिर प्रेरग जीवन यात्रा इनसे जुड़े तरह तरह के कंटेंट्स सोशल मीडिया पर मौझूद है कंटेंट्स क्रियेट कर रहे देश के युगाओं की आवाज आज बहुत प्रभावी बन चुकी है उनकी प्रतिभा को सम्मान देने के लिए देश में नेशनल क्रियेटर्स एवाड शुरू किया गया है इसके तहट अलग-अलग केटेगरीज में उन चेंज मेकर्स को सम्मानित करने की तैयारी है जो सामाजिक परिवर्तन की प्रभावी आवाज बनने के लिए टेक्नोलोजी का उप्योग कर रहे हैं यह कॉंटेस्ट माई गौव पर चल रहा है और मैं कंटेंट क्रियेटर्स को इससे जुड़ने के लिए आगर करूँगा आप भी अगर ऐसे इंट्रेस्टिंग कंटेंट क्रियेटर्स को जानते हैं तो उन्हें नेशनल क्रियेटर्स एवोर्ड के लिए जरूर नॉमिनेट करें मेरे प्यारे देशवास्यों मुझे इस बात के खुशी है कि कुछ दिन पहले ही चुनाव आयोग ने एक और अभ्यान के शुरुवात की है मेरा पहला वोट देश के लिए इसके जरिये विशेश रुप से फर्स्ट टाइम वोटर्स से अधिक से अधिक संख्या में मतदान करने का आग्रह किया गया है भारत को जोस और उर्जा से भरी अपनी वाशक्ति पर गर्वा है हमारे वा साथ ही चुनावी प्रक्रिया में जितनी अधिक भागिदारी करेंगे इसके नतीजें देश के लिए उतने ही लापकारी होंगे मैं भी फर्स्ट टाइम वोटर्स से आग्रह करूंगा कि वैं रिकोर्ड संख्या में वोट करें अठारा का होने के बाद आपको अठारवी लोकसभा के लिए सदस्य चुनने का मौका मिल रहा है यानि ये अठारवी लोकसभा भी युवा आकांशा का प्रतीख होगी इसलिए आपके वोट का महत्व और बढ़ गया है आम चुनावों के इस हलचल के बीश आप युवा ना केवल राजनितिक गतिविद्यों का हिस्सा बनिए बलकि इस दौरान चर्चा और बहस को लेकर भी जागरुक बने रही है और याद रखेगा मेरा पहला वोट देश के लिए मैं देश के इंफ्लिएंसर्स को भी आगरे करूंगा चाहे वो खेल जगत के हो फिल्म जगत के हो साहित्य जगत के हो दूसरे प्रोफेशनल्स हो या हमारे इंस्ट्रागाम और यूटूब के इंफ्लिएंसर्स हो वो भी इस अभ्यान में बढ़ चड़ कर हिस्सा ले और हमारे फर्स टाइम वोटर्स को मोटिवेट करे साथियों मन की बात के इस एपिसोड में मेरे साथ इतना ही देश में लोगसभाचुनाव का माहोल है और जैसा कि पिछली बार हुआ था संभावना है कि मार्च के महने में आचार चहीता भी लग जाएगी ये मन की बात की बहुत बड़ी सफलता है कि बीते 110 एपिसोड में हमने इसे सरकार की परचाई से भी दूर रखा है मन की बात में देश की सामुहिक शक्ति की बात होती है देश की उपलब्धी की बात होती है ये एक तरह से जनता का जनता के लिए जनता द्वारा तैयार होने वारा कारकम है लेकिन फिर भी राजनितिक मर्यादा का पानन करते हुए लोगसभाव चुनाव के इन दिनों में अब अगले तीन महेने मन की बात का प्रसारण नहीं होगा अब जब आपसे मन की बात में समवाद होगा तो वो मन की बात का 111वा एपिसोड होगा अगली बार मन की बात की शुरुवाद 111 के शुभ अंक से हो तो इससे अच्छा भला क्या होगा लेकिन साथियों आपको मेरा एक काम करते रहना है मन की बात भले तीन महेने के लिए रुक रहा है लेकिन देश की उपलब्दिया थोड़ी रुकेंगी इसलिए आप मन की बात हैस्टेक के साथ समाज की उपलब्धियों को, देश की उपलब्धियों को सोशल मीडिया पर डालते रहें कुछ समय पहले एक युवा ने मुझे एक अच्छा सुजाव दिया था सुजाव ये कि मन की बात के अब तक के एपिसोड में से छोटे छोटे वीडियो यूटूब शौट्स के रुप में शेर करना चाहिए इसलिए मैं मन की बात के सुरताओं से आगर करूँगा कि ऐसे शौट्स को खुब शेर करें साथ्यों जब अगली बार आपसे समवाद होगा तो फिर नई उर्जा नई जानकरियों के साथ आपसे मिलूँगा आप अपना ध्यान रखिये बहुत बहुत धन्यवाद नमस्कार